है हेलो कस तो कैसे रहे करते हैं अच्छे ही होंगे तो अगर आप जीमेल की इमेल यूज़ कर रहे हो पीशा की लेने के लिए या फिर याहू की तो यार उसमें बिसिकली लग रहा है नंबर हाँ वेरिफिकेशन के लिए तो जिसमें नंबर नहीं लगता वो है आउटलुक औ एकांट ब्लोक हो जा रहा है तो न्यू अकांट करने का उप्षिं नहीं आ रहा है या फिर यार आप अगर आप करते हो तो कुछ आ 떨어ा जाता है तो इन दोनों चीजों को कैसे हैं कैसे परिश आपर लेनी है तो अगर जाना चांते हो आप तो वीडियो में बने रही है इसस रोर आ जाता है तो इन दोनों चीजों को कैसे सोल्व करना है कैसे परिशाब की कील लेनी है तो अगर जाना चाहते हो आप तो वीडियो में बने रहे हैं इससे पहले वीडियो को शुरू करें अगर आपने गोडेक्स को जोई नहीं किया तो भर डिस्क्रिप्शन लिंक दिया तो सबसे पहले आरा आपको दिखा को कि क्या क्या प्रोब्लम है तो सबसे वैशन करते हो डाठा सेव होता है तो ऐसा कुछ इनफोर्मेशन आपको दिखाइदी आपको आपको अगया अगर आप Chrome हो तो भाई उसमें बहुत सारे पास्वर्ट से होते हैं वो भी सब क्लेर हो जाएगा अगर आप ब्राउजर में जाते हो किसी और ब्राउजर में अपने फोन के ब्राउजर में तो वहां क्या प्रॉब्लम आ रही है भाई कि सब कुछ सही है क्रेट अकाउंट का आप जो मतलम की प्रोफली हो रहे है कुछ भी अरोर नहीं आ रहा है नेम से लेके एंड लेकर एमेल लिखने से लेकर और रॉबोट वरिफिकेशन तक यहां सब कुछ सेव होगा यहां सभी कि सभी प्रॉसैस होंगे बट आखरी में क्या होगा वह आपको अभी पता लग ज हम तो मतलम की जो है इंक्रोड मोड यूज करते हैं तो उसमें क्या है उस भी तो हम यूज कर सकते हैं नहीं भई कई लोगों में यह वर्क करता है सभी लोगों में यह वर्क नहीं करता है सभी लोगों में सेम प्रोब्लम आती है आपको दिखा देता हूं कई लोग इंक्रोड करना है चलिए बताते हैं आपको तो आपको जाना है प्लेस्टूर में और कोई भी यार हलका सा ब्राउजर आपको इंस्टॉल कर लेना है जो 10 MB से कम हो या फिर ऐसे ही कुछ न्यू ब्राउजर यूज कर लेना है आपको तो मैं यहां बहुत सारे ब्राउजर देख रहा हूँ इन में से मैं कोगि छोटा सा ब्राउजर कर लूँगा आप यार जो मरजी साकर सकते हैं इसे ओपन करने के बाद अगर हम यहां Outlook की email बनाएंगे, create करेंगे तो properly यार create हो जाएगी क्योंकि यार ना ही तो यहां कोई भी catch है, detect हुए है, website से क्योंकि यह बिल्कुल new है और क्या करना है यार अगर आपको कोई भी problem आती है, आपको basically browser का data जो है clear कर देना है हाँ, app setting में जाके, और इसमें basically आपको कोई भी password या फिर कोई भी information save नहीं होगी इस browser में तो कोई भी दिक्कत आपको नहीं होने वाली है, क्योंकि यार अगर chrome यूज करते हो या फिर आप यूज करते है अपने phone का browser तो उसमें शायद आपने password या फिर और भी information शायद थोड़ी save करके रखी होगी तो उसे आपको remove नहीं करना पड़ेगा, तो इसे आप install कर लीजिए, हाँ कोई भी browser को, different browser को, अगर गाई से उसमें भी यही problem आने लगी है तो आप uninstall करके different browser install कर सकते हो और यार, बहुत लोग सोच रहोंगे include mode के बारे में, तो भाई वी देखो, वो हर बार work नहीं करता है, हाँ मैं खुद यार बनाने की कोशिश करता था, बट कोई भी फरक नहीं होता था, वही error आ जाता था, जिस कारण guys मुझे new browser ट्राय करना पड़ा, और मैंने सुझा कि यार इस से बढ़िया, कोई भी तरीका नहीं होगा तो ये देखिए, robot verification, और इससे पूरा करने के बाद basically क्या होता था, अगर मैं आपने दूसरे browser में करता था, मिन browser में, error आ जाता था, हमेशा भार भार, बट इसमें properly create हो जाएगा, account, तो थोड़ा subvait करना पड़ेगा, तो यहाँ हो जो कहा है guys, account create properly, कोई भी error और कोई भी चीज नहीं देखने को मिली है, तो चलिए पीश आपकी की लेकर देख लेते हैं, time guys वही है, every five minute वाला, और देखो मैं website में आया, जैसे फिफ्त मिनट शुरू हुआ, वैसे ही guys मैंने click किया, हाँ, और जैसे click किया मुझे stock म कि मिल गई, हाँ भाई, कई बार luck बहुत बढ़िया होता है, बट कई बार बहुत किसमत खराब होती है, तो यह मैंने किया click, and सभी के सभी information में यहाँ भर देता हूँ, email आपको भरनी है, जो आपने outlook की create की थी, and उसके बाद, guys आपको बाकी जो information है, वो सभी के सभी अपने 5 minute के लिए, और जैसे ही next 5 minute हो जाएं, वैसे ही, guys, आपको complete order पे click कर देना है, हाँ, robot verification करा के, और आप देख सकते हो कि सभी की information जो मैंने भरी है, वो randomly भरी है, बसे email जो है, उसे मैंने सही भरी है, जो की outlook है, जो मैंने create की है, अब यह आपके सामने, तो robot verification कर देते हैं, और guys, properly, यह देख सकते हैं, आप मुझे email मिल चुका है, अब मैं जाओंगा अपने outlook के email के अंदर, तो चली चलते हैं, home में, तो यह गए हम home में, oh my god, guys, मुझे email नहीं मिल रहा है, तो don't worry, आपको जाना है, junk email में, हाँ, आपको 3Land पे click करना है, और junk email में जाना है, आपको verification के यह पीजी शाप के द्वारा email मिल जाएगे, क्लिक करना है, क्लिक करने के बाद आपको sign in कर लेना है, हाँ, वही email outlook वाली and password जो आपने लगाया था, password आपको याद रखना है, ऐसे भी कुछ मतलम की, randomly कुछ भी password मतलिक न, तो यहां रोबर्ट पैरविकीशनली कह रहा है, ज तक लिए सिनो नारा, ओके बाई